नमस्कार दोस्तों, आज की जो आपकी क्लास रहेगी वो डेमो क्लास रहेगी। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि रोज़ाना एक ही समय पे दोस्तों आपकी क्लासेस रहेंगी। जो भी स्टूडेंट nine sixty five post code के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए दोस्तों डेमो क्लासेस ली जा रही हैं ताकि वो अपनी तैयारी को बेहतर कर सकें। हमें थोड़ा सा देर स्टूडेंट्स का वेट करना पड़ेगा ताकि और स्टूडेंट्स भी देख करके अंदाज़ा लगाया जा सके, है ना। अभी चार से पाँच ही स्टूडेंट्स आए हैं। दोस्तों आज का जो अपना डेमो क्लास रहने वाली है, जेओई की क्लास रहेगी। तो आज की डेमो क्लास में दोस्तों शुरू कर सकते हैं अब हम क्लास को, है ना। तो आज की जो हमारी क्लास रहने वाली है दोस्तों, नमस्कार जी, देखिए आज की जो हमारी क्लास रहने वाली है दोस्तों वो है डाटा रिप्रेजेंटेशन। डाटा रिप्रेजेंटेशन सबसे पहले समझते हैं दोस्तों कि मान लीजिए कि ये कंप्यूटर है, ठीक है, और ये हम इंसान हैं। देखो दोस्तों, हमें जो भाषा बोली जाती है, फॉर एग्जांपल जैसे अगर आप मिज़ोरम से हैं तो वहाँ पर मिज़ो भाषा बोली जाएगी, अगर आप हिमाचल से हैं तो यहाँ पर हिमाचली बोली या फिर मंडी में या सिरमौर में, मतलब सबकी अपनी अपनी भाषा रहती है ना। तो मेनली मतलब अगर मैं कॉमन एग्जांपल लेता हूँ तो हम इंसानों को हिंदी भाषा बहुत अच्छे से समझ आती है। लेकिन दोस्तों जो कंप्यूटर होता है ना, कंप्यूटर सिर्फ एक ही भाषा समझता है, वो होती है ज़ीरो और वन की। हम कंप्यूटर को कुछ भी कमांड दे रहे हैं, वो जो कमांड जा रही होती है वो ज़ीरो और वन की फॉर्म में ही जा रही होती है। वो सिर्फ हमें एक भ्रम होता है कि कंप्यूटर कुछ और चीज़ समझ रहा है, ठीक है, लेकिन वो जो कमांड होती है वो कैसी होती है, ज़ीरो और वन की ही कमांड होती है, ठीक है। अब देखो ये जो डाटा रिप्रेजेंटेशन है दोस्तों, इसमें हम यही समझते हैं कि जब भी हम कोई कमांड देते हैं वो कैसे देते हैं या हमें कैसे वो सारी की सारी चीज़ें चेंज करने को रहती है। दो तरह के नंबर सिस्टम दोस्तों आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं और बहुत बार एग्जाम में ये सवाल आया भी है। सबसे पहला जो सिस्टम होता है दोस्तों उसको कहते हैं हम बाइनरी नंबर सिस्टम। सबसे पहला जो सिस्टम होता है उसको क्या कहते हैं हम, binary number system. Binary number system. आपको पेपर में सबसे पहले यही पूछ लिया जाएगा कि ये जो बाइनरी नंबर सिस्टम होता है इसको और किस किस नाम से जाना जाता है। जो दोस्तों बाइनरी नंबर सिस्टम होता है इसको कहते हैं बेस टू सिस्टम, क्योंकि जब भी हम कोई भी टर्म लिखेंगे या कुछ भी लिखेंगे तो उसके बेस में टू लिखेंगे। तो आपको पूछा जा सकता है कि इसको कैसा सिस्टम कहते हैं, बेस टू सिस्टम। जब हम आगे चलेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि इसको बेस टू सिस्टम क्यों कहते हैं। दूसरा होता है दोस्तों डेसिमल नंबर सिस्टम।
दूसरा कैसा होता है? डेसिमल नंबर सिस्टम। ये जो डेसिमल नंबर सिस्टम होता है दोस्तों, इसके काफी नाम है, ठीक है। इसको एक तो बेस टेन सिस्टम कहा जाता है, बेस टेन सिस्टम कहा जाता है, और साथ ही साथ दोस्तों इसको कहते हैं positional number system, positional number system, ठीक है। अब आपको जो एग्जाम में आता है दोस्तों, आपको आता है चेंज करने के लिए कि आपको बाइनरी से डेसिमल में जाना है या डेसिमल से बाइनरी में जाना है या ऑक्टल से बाइनरी में जाना है या बाइनरी से ऑक्टल में जाना है। इस तरह से दोस्तों आपने अगर JOA का एग्जाम पहले दे रखा होगा तो आपको इस तरह से सवाल बनता है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको सवाल बनेगा कैसे और आपको करना क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि जब भी आपको डेसिमल से बाइनरी में जाना है तो यहां पे देखो, अब ध्यान रखना, जो डेसिमल नंबर सिस्टम है उसके बेस में हमेशा क्या लगा रहता है, टेन लगा रहता है, ठीक है। हमको डेसिमल से बाइनरी में जाना है तो यहां पे मैंने लिख दिया कि डेसिमल के बेस में क्या लगा रहता है, टेन, और हमें जाना किसमें है, बाइनरी में, तो बाइनरी के बेस में क्या रहता है, टू रहता है। हमें जाना है टेन से टू की फॉर्म में, तो इसे मैं रफ कर देता हूं। अब देखो आपको क्वेश्चन पेपर में किस तरह से आएगा। आपको क्वेश्चन आएगा कुछ इस तरह से, आपको आएगा कि बताइए 43 के बेस में 10 है, उसको आपने बाइनरी की फॉर्म में लिखना है, आप कैसे लिखोगे? आपको उसको बाइनरी की फॉर्म में लिखना है, आप कैसे लिखेंगे? तो देखो आपको क्या करना होता है दोस्तों, जैसे हम प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं ना, ये उसी तरह से काम करता है, लेकिन इसका थोड़ा सा डिफरेंट पैटर्न है। जैसे हम अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं ना, जैसे हम प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, सिर्फ वैसे ही। लेकिन यहाँ पे जो हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे या जो हम अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे वो सिर्फ दो से ही निकालेंगे, उसके अलावा आप किसी से भी नहीं निकालेंगे। तो जैसे टू से आप प्राइम फैक्टराइजेशन कर रहे हैं, अब यहाँ पे ध्यान से देखना जिसको नहीं आता है, ठीक है। जैसे टू टू सा कितना होता है, फोर होता है, लेकिन टू के टेबल में थ्री तो आता नहीं है, तो टू वन सा कितना हो गया, टू, एक बच गया ना, तो जो एक बचा वो हम यहां लिख देंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, टू से ही करेंगे हमेशा। टू वन सा कितना होता है, टू, वन तो आता नहीं है तो छोटा रखेंगे, टू जीरो सा जीरो। अब यहां पर भी कितना बच गया, वन बच गया, तो वन हमने यहां पर भी लिख दिया। अब यहां पे कितना आएगा, टू फाइव सा टेन, तो यहां पे पूरा का पूरा चला गया, तो यहां पे हम क्या लिख देंगे, जीरो। अब आ गया फाइव, तो हम क्या लिखेंगे, टू टू सा फोर। अब यहां पर वन बच गया फिर से, तो वन हम फिर से लिख देंगे। अब क्या जाएगा, टू वन सा टू, यानी पूरा चला गया जीरो, और ये जो आखिरी में वन लिखा है इसको आप यहां लिख देंगे, ठीक है। अब ये वाली जो टर्म होती है दोस्तों, इसको कहते हैं एमएसबी। ये जो टर्म होती है इसको क्या कहते हैं दोस्तों, एमएसबी। और ये वाली जो टर्म होती है इसको कहते हैं एलएसबी, ठीक है। अब आपको पेपर में यही पूछा जा सकता है दोस्तों कि एमएसबी और एलएसबी क्या है। ये जो एमएसबी है इसकी फुल फॉर्म है most significant bit, सिग्निफिकेंट बिट। और जो एलएसबी है वो है least significant bit, least significant bit. ये तो आपको सिर्फ मैंने एक एग्जांपल दिया, अब ये बनेगा क्या, अब आपको टॉप टू बॉटम की ओर बढ़ना है, ठीक है। अब top sorry bottom to top की ओर आपको बढ़ना है, ठीक है। तो बॉटम में क्या लिखा है दोस्तों, यहाँ पे वन, फिर क्या लिखा है, फिर क्या लिखा है जीरो, फिर क्या लिखा है वन, फिर क्या लिखा है जीरो, फिर क्या लिखा है वन, फिर क्या लिखा है वन। तो इसके बेस में हम लिखेंगे क्या, इसके बेस में हम लिखेंगे टू। तो ये बना दोस्तों क्या आपका डेसिमल टू बाइनरी फॉर्म। ये कैसी फॉर्म बन गई आपकी, डेसिमल से बाइनरी की फॉर्म ये बन गई। तो ऐसे ही दोस्तों आपको एग्जाम में पूछा जाएगा कि बताइए जब आपको बाइनरी में दे रखा होगा और आपको डेसिमल में जाना है तो आप क्या करोगे। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि हमको यही दे रखा है इन्होंने one zero one zero one one. अब हमें पता होना चाहिए कि ये इसके बेस में ये 43 है और इसके बेस में 10 है, है ना। तो आप क्या करेंगे दोस्तों, पहले सबसे पहले आप यहाँ पे काउंट करेंगे। जिसको समझ नहीं आ रहा वो मुझे बता भी सकता है, क्योंकि साथ ही में मैं दोस्तों आपकी कमेंट्स भी देख रहा हूं, ठीक है, जिसको समझ नहीं आ रहा है, है ना। इसी चीज को दोस्तों हम आगे की ओर बढ़ते चलेंगे, क्योंकि देखिए जब भी दोस्तों अगर मैं डेमो आपको दूंगा तो डेमो दोस्तों मुझे आपको बेसिक चीज का ही देना पड़ेगा। मैं आपको डायरेक्टली दोस्तों कोई ऐसी चीज नहीं समझा सकता कि जो आपके समझ ही ना आए, है ना। मुझे हमेशा शुरुआत शुरू से ही करनी पड़ेगी ताकि आपको अंदाजा लग सके कि आपको किस तरह से करवाया जाएगा, बेसिक से एडवांस लेवल तक का करवाया जाएगा, ठीक है। ये चीजें इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों क्योंकि हमारा जो है एक कोर्स रिलीज होने वाला है, और साथ ही साथ में दोस्तों ऐसा नहीं है कि वो फर्स्ट ऑफ सितंबर से ही शुरू होगा, ठीक है। आप दोस्तों अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें आपको बेनिफिट ये है, आपको उसको 18 दिन पहले का बेनिफिट मिल जाएगा। क्या मिलेगा 18 दिन पहले का बेनिफिट, वो मैं आपको बताता हूं। अभी आपका एटीन्थ ऑफ सितंबर को 962 क्लेरिकल का पेपर है, ठीक है। जो अभी जेओए वाले स्टूडेंट्स हैं, लगभग 140 से 150 स्टूडेंट्स ने एडमिशन ले ली है। वो दोस्तों उनको क्या फायदा है कि वो जेओए आपका जब भी एग्जाम है एटीन्थ या नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को, तब तक तो वो है ही है, साथ में दोस्तों उनको जो है क्लेरिकल की भी साथ में मिल रही है एटीन्थ ऑफ सितंबर तक। तो ऐसा इंतजार मत कीजिए कि एक तारीख से हम एडमिशन लेंगे, एक तारीख तक देखेंगे, ठीक है। अगर आपका इंटरेस्ट है, अगर आप क्लेरिकल की तैयारी भी कर रहे हैं तो दोस्तों आपको क्लेरिकल के मॉक भी मिल जाएंगे फ्री में, जेओए के तो मिलेंगे ही मिलेंगे, और जेओए के एग्जाम तक आप रहेंगे, ठीक है। तो ये आपके फायदे की बात है, बाकी मर्जी आपकी, आप एक को करना चाहते हैं एक को कीजिए, अगर अभी करना चाहते हैं तो आपको क्लेरिकल का भी मिल जाएगा साथ ही में फायदा, क्योंकि उसमें भी आपकी Live classes रहती हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करती है चीज़, ठीक है। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पे समझा रहा था कि ये चीज़ हम कैसे करेंगे, तो इस चीज़ को भी एक बार देख लो, ठीक है। फिर मैं आगे की ओर आपको एक और ट्रिक से करवाता हूं।
अब देखो यहाँ पे क्या होता है दोस्तों कि आपको सबसे पहले नंबर्स काउंट करने हैं कि कितने हैं। यहाँ पे करना है आपने one two three four five six. आपने नंबर काउंट कर लिए कितने हैं यहाँ पे, सिक्स हैं। जितने भी यहाँ पे नंबर होंगे दोस्तों उससे एक कम मान के चलना है आपने हमेशा। तो जैसे ये है ना यहाँ पे, तो इसको क्या लिखेंगे हम, टू आपने हमेशा लिखना है। टू मल्टीप्लाई वन मल्टीप्लाई टू की पावर सिक्स है ना, तो यहाँ पे फाइव लिखना है। प्लस जीरो है, जीरो मल्टीप्लाई टू की पावर फाइव है, तो यहाँ पे फोर फोर लिखना है। आगे चलते हैं, वन है, इसके पावर में क्या है, फोर है, तो इधर क्या लिखेंगे हम, वन मल्टीप्लाई टू की पावर थ्री। अब जीरो है तो क्या लिखेंगे, जीरो मल्टीप्लाई टू की पावर टू प्लस वन है, टू की पावर क्या है, टू है, तो वन मल्टीप्लाई टू की पावर वन, और जहां पे वन है वहां लिखेंगे प्लस वन मल्टीप्लाई टू की पावर जीरो। और आपको दोस्तों कई बार मैथ्स में भी सवाल आता है कि something raise to power zero is equals to how much. जब भी दोस्तों किसी की भी पावर जीरो होती है ना, तो उसका आंसर होता है हमेशा वन। ध्यान रखना पेपर में, बहुत बार ये सवाल पेपर में आ बैठा है कि किसी भी की अगर पावर जीरो होती है तो उसका आंसर हमेशा वन होता है। अब क्या करना है आपको, जस्ट इसको सिंपल सॉल्व करना है, ठीक है। तो देखो जीरो वाले से जब भी आप किसी को गुना करेंगे तो जीरो ही हो जाएगा, तो जीरो वाले तो हम कट्टी कर देते हैं, जीरो वाले तो हो गए खत्म। अब टू की पावर फाइव कितना होता है दोस्तों, आप कर सकते हैं ना, जैसे थर्टी टू होता है तो देखेंगे आप टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, तो ये कितना बन गया थर्टी टू प्लस, अब टू की पावर थ्री कितना होता है तो आप देख लेंगे टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, प्लस एट कर देंगे, प्लस टू वन ज़ा कितना होता है, टू ही होता है, टू की पावर वन है, two plus something raise to power zero one, one multiply one one. आप इसको ऐड करके देखिए कितना बना, आठ प्लस दो कितना हो गया, दस और एक ग्यारह, ग्यारह ऐड कर दो कितना बन गया आपका फोर्टी थ्री। तो हमने किसको निकाला था दोस्तों, हमने फोर्टी थ्री का ही तो निकाला था। तो हमने डेसिमल से बाइनरी भी सीख लिया और बाइनरी से डेसिमल भी सीख लिया। अब आपको देखो फायदा क्या रहता है Live class में, जैसे अगर मान लो आपको चीज समझ नहीं आती है, क्योंकि Live class YouTube पे तो रहती नहीं है, वो रहती है दोस्तों आपकी किसी एप्लीकेशन पे, है ना, एप्लीकेशन पे रहती है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट रहता है तो आप दोस्तों चैट के थ्रू अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं, WhatsApp के थ्रू या कॉल के माध्यम से दोस्तों आप अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं कि सर हमें यहाँ पे समझ नहीं आ रहा है, है ना। तो पूरी टीम दोस्तों आपकी सहायता करती है कि उस चीज़ को आप जल्दी से जल्दी सॉल्व कर सकें। आगे चलते हैं। अब ये तो हो गए दोस्तों एक चीज जो मैंने आपको डाटा रिप्रेजेंटेशन में बेसिक सी चीज बताई। इसके बाद मैं दोस्तों आपको बताता हूं, कई बार आपको आ जाता है ऑक्टल से बाइनरी में जाने के लिए, ये थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन हम इस चीज को आसान बना देंगे, ठीक है। अब देखो ये सबसे आसान है, जो सबके लिए मुश्किल है वो हमारे लिए सबसे आसान रहता है।
आपको पेपर में आएगा दोस्तों कि आपको बाइनरी से ऑक्टल में जाना है। कैसे आएगा कि कन्वर्ट बाइनरी टू ऑक्टल। अगर आपको भरोसा नहीं हो रहा ना कि ये सवाल नहीं आते हैं, तो अभी क्या कीजिएगा, जैसे ही क्लास ओवर होगी होगी तो हमीरपुर बोर्ड की साइट में जाकर के आठ सौ सतारह, नौ सौ तीन और नौ सौ उनतालीस के पेपर डाउनलोड कीजिएगा और यहाँ से क्वेश्चन देखिएगा कि सर जो करवा रहे थे वो क्वेश्चन आए थे या नहीं आए थे, आपको अंदाजा लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपके दो से तीन नंबर का क्वेश्चन पक्का बनेगा। ठीक है, आगे चलिए। अब देखो यहाँ पे ऑक्टल जो होता है ना, ऑक्टल डोनेट करता है दोस्तों आठ नंबर, तो जीरो से ही हम हमेशा शुरू करेंगे, zero one two three four five six seven, ये हो गया ऑक्टल, आठ नंबर हो गए यहाँ पे। अब दोस्तों इनको हमने लिखना है बाइनरी डिजिट में, किस में लिखना है हमको, बाइनरी डिजिट में लिखना है। तो देखो जहाँ तक ये चार है तो चार जीरो लगा लो सबसे पहले, जहाँ पे तीन तक है, जीरो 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 लिख लिया। अब चार से नीचे को one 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 यहां तक लगा लिया, इतना समझ आ गया। अब क्या करना है, दो जीरो दो वन, दो जीरो दो वन, दो जीरो दो वन लगा दिया। इसके बाद zero one zero one alternate पे zero one zero one zero one zero one ऐसे करना है। अब आपको पेपर में सवाल आएगा, देखो किस तरह से और आप उसको कैसे चुटकी में करेंगे। आपको आ गया मान लीजिए दोस्तों सवाल, इस आपको आएगा सवाल इस तरह से, जैसे एक सवाल मैं लिख देता हूं, जैसे सवाल आपके लिए है दोस्तों one one zero one one zero one one zero और one zero zero one zero zero की बेस में टू। आपको आया, आया कि इसको आपने ऑक्टल में चेंज करना है कि बेस एट में, पहले था डेसिमल में, उसमें होता है बेस में टेन, ऑक्टल में होता है बेस में एट। तो यहाँ पे तीन तीन की बिट्स बनती हैं, मतलब ऐसे करके बिट्स बनेंगी इसमें। इसमें आपकी प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं होगी, इसमें मैंने आपको सीधे शॉर्टकट बता दिया कि ये कैसे होगा, ठीक है, इसमें सीधे शॉर्टकट बता दिया। तो आप देखो वन वन जीरो कहां पे होता है, वन वन जीरो होता है जी सिक्स में, तो इसके नीचे लिख दो सिक्स। वन वन जीरो किस में होता है, सिक्स में होता है, तो लिख दो सिक्स। वन जीरो जीरो किस में होता है, फोर में, तो सिक्स सिक्सटी फोर के बेस में क्या आएगा, एट। यही इसका आंसर आ गया, ठीक है। अगर मान लो आपको आ जाता कि आपने ऑक्टल से बाइनरी में जाना है, तब भी ऐसे ही करते, तो आप देखते कि सिक्स को कैसे लिखते हैं, वन वन जीरो तो आप लिखते हैं वन वन जीरो, सिक्स को कैसे लिखते हैं वन वन जीरो, फोर को कैसे लिखते हैं वन जीरो जीरो, बेस में क्या लगेगा टू। ध्यान रखना जब भी दोस्तों आपको binary to octal, octal to binary, ऐसे ही दोस्तों ये जो चीज करती है hexadecimal to binary, binary to hexadecimal, फिर आता है वंस कॉम्प्लीमेंट, टूज कॉम्प्लीमेंट। ये दोस्तों एक काफी लंबा टॉपिक है, काफी विस्तार से इस टॉपिक को करवाया जा सकता है, लेकिन मैं आपके बीच किस लिए आया हूं दोस्तों, मैं आपको इसलिए बताना चाहता हूं कि अगर आप JOA IT की तैयारी कर रहे हैं, Patwari की तैयारी कर रहे हैं और अगर किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो आपके पास वन टाइम सॉल्यूशन है कि आप आइए, क्लासेस लगाइए, टेस्ट लीजिए, टेस्ट आपको फ्री रहेंगे, स्टडी मटेरियल आपको फ्री रहेगा, Live classes रहेगी। Live classes अगर मिस होती हैं तो आपको दोस्तों उनकी recorded classes भी रहेंगी। इससे बेहतर मौका दोस्तों आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा। देखिए, मैं आपको ऑप्शंस दोस्तों आपके पास हजारों हैं, यूट्यूब में भी आपको पढ़ाने के लिए बहुत मिल जाएंगे, लेकिन वो आपको डिसाइड करना है कि आपने किससे पढ़ना है। ठीक है, चॉइस आपकी है, काम हमारा है, हम आपको बेहतर दिलाना चीज़ चाहते हैं तो इसीलिए हम आपके बीच आए हैं। बाकी दोस्तों प्रीवियस रिजल्ट्स की अगर बात करें तो आपके पास बहुत से ऐसे जो पेजेस हैं हमारे, आप देख सकते हैं इंस्टाग्राम में जाकर के hpexamaffairs, सिलेक्शंस बहुत ज़्यादा हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, उम्मीद है कि ये चीज़ आपको पसंद आई होगी। और स्टूडेंट जो क्लरिकल और जेओई की तैयारी कर रहे हैं वो जल्दी से जाकर के ज्वाइन कर लीजिए, अठारह दिन भी अपने बर्बाद मत कीजिए, आपको अंदाज़ा लग जाएगा, आपको एक दिन में ही अंदाज़ा लग जाएगा कि आपको किस लेवल का पढ़ाया जा रहा है hpgk, ठीक है, ये इंडिया में। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं दोस्तों कल इसी सेम समय में, और डेमो रहेगा कंप्यूटर क्लास का ही, थोड़ा सा एडवांस कर देंगे उस चीज़ को। Thank you.